हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Class twelve chapter six electromagnetic induction के एक्सरसाइज सॉल्यूशन में आप सबका स्वागत है। आज हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज। एक्सरसाइज में ये पहला सम हमने कर लिया है, ठीक है। जो जो सम हमने कर लिए हैं उनको हम डिस्कस नहीं करेंगे ताकि ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है। ये पहला सम हमने ऑलरेडी कर लिया है, आगे की वीडियो देखिए, आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। सेकंड भी हमने कर लिया है। Now third, a long solenoid with the 15 turns. मैं आपको सिर्फ राह दिखाऊँगा, जाना आपको है, ठीक है। अगर पास होना है, अच्छे मार्क्स लाना है, ऐसा, ठीक है। Long solenoid with 15 turns per centimetre. अच्छा, तो इसका मतलब ये कैपिटल एन नहीं है, ये क्या है, small N. Have has a small loop of area 2 centimetre square placed inside the solenoid normal to its axis. अच्छा, इमेजिनेशन करना है क्या, ये सोलेनॉइड है, ठीक, मतलब कि यहाँ पर इसकी एक्सिस है, तो इस एक्सिस को नॉर्मल मतलब कि ऐसे एक लूप प्लेस कर दिया गया। उस लूप का मैं दूसरा कलर ड्रॉ कर देता हूँ ताकि आपको देखने में और इजी हो। ये लूप, ठीक है, जो एक्सिस को कैसा हो, परपेंडिकुलर, स्मॉल लूप है। फिर क्या लिखा है, if the current carried by the solenoid changes steadily from 2 ampere to 4 ampere, मतलब पहले करंट कितना था, 2 एम्पियर, बाद में करंट कितना हो गया, 4 एम्पियर। ये करंट किसमें से फ्लो हो रहा है, सोलेनॉइड में से, ठीक है। फिर इन 0.1 सेकंड, कितने टाइम में, 0.1 सेकंड करंट चेंज हो रहा है, करंट बढ़ रहा है। What is the induced EMF in the loop while the current is changing? बहुत सिंपल है बच्चों, इंड्यूस्ड ईएमएफ का फॉर्मूला क्या है, मैग्नीट्यूड देखेंगे, delta phi upon delta T, ठीक है। डेल्टा फाई का मतलब है बी ए कोस थीटा, ठीक है, उसका changes, B A cos theta का चेंजेस अपॉन डेल्टा टी। अभी बी ए कोस थीटा में कौन चेंज हो रहा है, तो देखो एरिया तो वैसा ही है, ठीक है, और थीटा की बात अगर हम करें तो ये लूप ऐसा है, ठीक है, तो उसका एरिया वेक्टर इधर आएगा। और देखिए अच्छी तरीके से बाहर का जो मैग्नेटिक फील्ड है वो सोलेनॉइड का है, वो एक्सिस के अलोंग ही होता है, तो ये मैग्नेटिक फील्ड हो गया। तो यहाँ पर थीटा इज इक्वल्स टू हम क्या ले सकते हैं, ज़ीरो। तो इसका मतलब कोस थीटा भी चेंज नहीं हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा है। कैसे चेंज हो रहा है, वो मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला आपको पता है, मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला है म्यू ज़ीरो एन आई, ठीक है। तो म्यू ज़ीरो तो वही है, एन, एन भी वही है, सिर्फ करंट चेंज हो रहा है, I two minus I one. समझ में आया कि नहीं? ओके, तो ये मैग्नेटिक फील्ड का change multiply by area divided by delta T. तो यहाँ पर आपके पास म्यू जीरो है, आपके पास एन भी है, ये 15 टर्न्स पर सेंटीमीटर है ना, इसका मतलब है कि 1500 पर मीटर। समझ में आया? तो एन का मतलब, एन की वैल्यू आप कितनी रखोगे, 1500। और यहाँ पर मैंने जो एक्स्ट्रा ब्रैकेट किया है उसको मैं ले लेता हूँ। तो एरिया, एरिया है क्या आपके पास, क्या दिया है आपको, देखिए long solenoid and area 2 centimetre square. हाँ देखो एरिया दिया है कितना, 2 सेंटीमीटर स्क्वायर, उसको मीटर स्क्वायर में आपको कन्वर्ट करना होगा, ये एरिया है। So putting this value easily you will get the EMF. Okay, 6.3 हो गया, 6.4 हम कर चुके हैं, 4 5 6 और 7, 4 5 6 और 7 कर चुके हैं। अगले वीडियो अगर आपने देखे हैं तो अच्छी तरीके से आपको पता होगा। अब आप करेंगे, हम करेंगे 6.8। Current in the circuit falls from 5 ampere to 0.0 ampere in 0.1 second. अच्छा हाँ, कितना, क्या हमने ये कर दिया है, मुझे पता नहीं, चलो मैं देखता हूँ फिर भी। करंट कितना है, 5 एम्पियर से 0.0 एम्पियर, तो मतलब कि चेंज इन करंट कितना हुआ, 5 एम्पियर इन 0.1 सेकंड, मतलब कितने टाइम में, 0.1 सेकंड में। If an average EMF of 200 volt is induced, कितना EMF induce हुआ, 200 volt. Give the estimate of self inductance of the circuit. हमें बच्चों क्या मालूम करना है, सेल्फ इंडक्टेंस। तो सेल्फ इंडक्टेंस का फॉर्मूला है L delta I upon delta T. Actually L D I by D T होता है और एक माइनस होता है, लेकिन हम यहाँ पर मैग्नीट्यूड ही फाइंड करना चाहते हैं। तो एल इज इक्वल्स टू क्या होगा, epsilon upon delta I by delta T, ऐसा होगा। अभी डेल्टा आई आपके पास है, आपके पास डेल्टा टी भी है और आपके पास एप्सिलॉन भी है, ठीक है। तो अगर आप उसकी वैल्यू रखते हो तो आपको आंसर मिल जाएगा। आपका आंसर होगा 4 हेनरी, ठीक है। विश्वास रखो मैंने सॉल्व किया है, आपको सॉल्व करने के लिए मैं सिर्फ बोल रहा हूँ। A pair of adjacent coil has a mutual inductance of 1.5 Henry. Okay, कितना है ये एग्जांपल 6.9 में कर रहा हूँ। म्यूचुअल इंडक्टेंस कितना है, 1.5 henry. If the coil in one, sorry, if the current in one coil changes from 0 to 20 ampere, okay, एक कॉइल का करंट चेंज हो रहा है कितना? ज़ीरो टू ट्वेंटी एम्पियर का मतलब कि ट्वेंटी एम्पियर जितना चेंज हुआ। In zero point five second, in how much time? Zero point five second. What is the change in flux linkage with the other coil? हमें फाइंड करना है फ्लक्स लिंकेज। अभी बच्चों बहुत सिंपल है, म्यूचुअल इंडक्टेंस का मतलब होता है फ्लक्स का चेंज डिवाइडेड बाय करंट का चेंज। फ्लक्स का चेंज सेकंड कॉइल में, करंट का चेंज फर्स्ट कॉइल में। तो आपके पास एम है क्या? हाँ है। क्या आपके पास डेल्टा आई है क्या? तो डायरेक्टली आप फाई टू मालूम कर सकते हो। ठीक है, समझ में आया कि नहीं अच्छे तरीके से आपको? और अगर आपको ईएमएफ दिया है तो आपको टाइम की ज़रूरत होगी, यहाँ पर टाइम की कोई ज़रूरत नहीं होगी। ठीक है, ओके। फिर a jet plane is travelling towards west, हम 6.10 करेंगे। ठीक है बच्चों, ये जो पहला ये 6.9 है उसका आंसर मैं आपको बोल देता हूँ, 30 वेबर आपको आंसर आएगा। कितना आएगा? 30 weber. A jet plane is travelling towards west, किधर जा रहा है? वेस्ट, सोच लिया, ओके। With a speed of 1800 kilometre per hour, कितनी ज़्यादा स्पीड है, वी दिया है आपको, v is equals to 1800 kilometre per hour. तो इसका मतलब फाइव बाई एटीन अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ तो ये 100 हो जाएगा, तो 500 मीटर पर सेकंड, 500 मीटर पर सेकंड इतनी रफ्तार से जा रहा है। What is the change, sorry, what is the voltage difference develop between the ends of the wing having the span of 25 meter? अच्छा, ये तो हमने किया हुआ लगता है, ऐसा है कि हमने सम किया था। If the earth magnetic field at the board at the location has a magnitude of 5 into 10 raised to minus 4 Tesla, अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड का वर्टिकल कंपोनेंट, वर्टिकल कंपोनेंट ही हमें चाहिए, क्यों? क्योंकि वो जो एरोप्लेन है, ठीक है, एरोप्लेन ऐसे ऐसे जा रहा है तो वो मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसी जो है उसको क्रॉस करना चाहिए। ठीक है, तो ये हो गया हमारा फ्लक्स चेंज। तो हमें ईएमएफ का फॉर्मूला डायरेक्टली पता है, क्या? बी एल वी, यहाँ पर बी का मतलब vertical component of the magnetic field, ठीक है, एल वी, तो एल भी है आपके पास और वेलोसिटी भी है, तो आप इसकी वैल्यू इजीली फाइंड कर सकते हो। समझ में आया कि नहीं अच्छी तरीके से आपको? ओके, और डीप एंगल क्या दिया है? 30 डिग्री, तो डीप एंगल की कोई ज़रूरत नहीं रहेगी। अच्छा, वर्टिकल कंपोनेंट दिया है, if the earth magnetic field at the location is this, sorry हमें वर्टिकल कंपोनेंट फाइंड करना होगा, तो ये 5 into ten raise to minus four है, ये वर्टिकल कंपोनेंट नहीं है, सॉरी हाँ बच्चों मैंने गलती कर दी, क्या होगा, देखिए ये है मैग्नेटिक फील्ड, लेकिन हमें चाहिए वर्टिकल कंपोनेंट, जैसा कि मैंने आपको यहाँ बोला। तो वर्टिकल कंपोनेंट का फॉर्मूला है, जैसा कि हमने पिछले चैप्टर में देखा था, B V is equal to B sine phi. तो यहाँ पर बी कितना होगा, five into ten raise to minus four, और साइन फाइव, फाइव है थर्टी डिग्री, तो साइन थर्टी, ठीक है, तो sine thirty one by two होता है, तो इसलिए हम ये, ये मैंने फाइव लिखा है, ठीक है, तो sine thirty one by two होता है, तो two point five into ten raise to minus four, ये होगा vertical component. Okay, now you can move forward, ये वर्टिकल कंपोनेंट हमारा आ गया, ठीक है। अगर आप ये सारी वैल्यू रिप्लेस करते हो so you will get answer as a 3.1 volt. आपका आंसर कितना आएगा, 3.1 वोल्ट, ठीक है। मैं ये सब इरेज करता हूँ, तब तक आप 6.11 देखिए, कौन सा 6.11, 6.17 तक एग्जाम्पल से आज हम सारे करने वाले हैं। इतने तो हो ही जाएँगे बच्चों, इतने तो हमें करने ही चाहिए एक वीडियो में, ठीक है। ये चैप्टर कंप्लीट हो जाने के बाद हमने कितने चैप्टर कंप्लीट कर लिए, हमने रे ऑप्टिक्स कंप्लीट किया, ठीक है, जो है नाइन्थ नंबर का, ऑलरेडी हम कंप्लीट कर चुके हैं। फिर रे ऑप्टिक्स कंप्लीट हो गया हमारा, हमारा first, second, third, fourth, fifth और सिक्स्थ, मतलब सेवन चैप्टर हमारे कंप्लीट हो जाएँगे। ऑलरेडी कितने कम चैप्टर दिए कितने हैं, 14 चैप्टर, उसमें से सेवन चैप्टर कंप्लीट हो जाएँगे। Means what, our 50% syllabus get completed, ठीक है, और 50% बाकी रहेगा। और जो आगे आने वाला चैप्टर है एसी करंट, वो भी बहुत बढ़िया चैप्टर है, ठीक है, वो 10 दिन तक चलेगा। और उसके बाद क्या जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव चैप्टर है वो बहुत छोटा है, वो 3 या 4 दिन तक चलेगा, ठीक है। <sighs> सिलेबस मतलब कि हम बोल सकते हैं कि 3 और महीने शायद लगेंगे कंप्लीट हो जाने में, कंप्लीट पूरा अच्छे तरीके से। भगाना नहीं चाहता मैं, कोई बात नहीं, चलिए अब बात नहीं करते, आगे बढ़ते हैं। 6.10 कर लिया, हाँ 6.11। Suppose a loop in exercise 6.4, okay, exercise 6.4 को पहले मैं देख लूँगा, हमने ऑलरेडी कर लिया था लेकिन यहाँ पर रोज आया इसलिए। Rectangular wire loop of side 8 centimetre and 2 centimetre. Okay, समझ में आया कितना, 8 सेंटीमीटर एंड 2 सेंटीमीटर। तो मैं लूप को ड्रॉ कर देता हूँ। ये साइड कितनी है, 8 सेंटीमीटर और ये है 2 centimetre. Stationary but current feeding the electro the, but the current feeding the electromagnet that produces the magnetic field is gradually reduced so that field decreases from its initial value of 0.3 Tesla at the rate of 0.02 Tesla per second. देखो यहाँ पर कौन चेंज हो रहा है, magnetic field dB by dt is equals to क्या है, 0.02 टेस्ला पर सेकंड। ओके, If cut is joined, पहले जो वो 6.4 एक्सरसाइज थी ना, वो अगर आपने देखी होगी तो इसमें क्या था कि ये लूप मूव कर रहा था ऐसे perpendicular to long side, perpendicular to shorter side, ऐसे मूव कर रहा था। लेकिन इस केस में क्या है कि इस लूप को हम मूव नहीं करेंगे, उसके बजाय हम मैग्नेटिक फील्ड को चेंज करेंगे। हमने ये जो चैप्टर है उसके फर्स्ट, अ, सेशन में डिस्कस किया था कि आपको हमेशा एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि आपको फ्लक्स चेंज करना है, और फ्लक्स चेंज करना है तो आप किस किस चीज़ पे अटैक कर सकते हो, या तो मैग्नेटिक फील्ड या तो एरिया थीटा उस पे, ठीक है। तो पहले जो था वो उसमें हमने वेलोसिटी मतलब कि एरिया चेंजेस में हमने अटैक किया था, ठीक है, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड सिर्फ इतने ही रीजन में था, तो अगर आप इसको बाहर ले जाओगे तो एरिया चेंज होगा ना, मतलब कि कौन सा एरिया जिसमें मैग्नेटिक फील्ड आ रहा है। यहाँ पर हम एरिया चेंज नहीं कर रहे, लेकिन यहाँ पर हमने मैग्नेटिक फील्ड पे अटैक किया, मतलब कि धीरे धीरे मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा है। ओके, अभी क्या है, the cut is joined and the loop has a resistance of 1.6 ohm. अच्छा, इसका लूप का रेजिस्टेंस भी दिया है, कितना, 1.6 ohm. How much power is dissipated by the loop as a heat. Okay, तो पावर का फॉर्मूला होता है क्या, आई स्क्वायर आर। तो मैंने पहले आपको ये फॉर्मूला दिखा दिया आई स्क्वायर आर. अब आपका काम क्या है, I find करना। आई हम देखो, अभी I is equals to क्या होता है, एप्सिलॉन अपॉन आर. आर तो हमारे पास है, तो हमारा काम क्या है, एप्सिलॉन फाइंड करना। एप्सिलॉन इज इक्वल्स टू क्या होता है, D phi by D T, ठीक है, D phi by D T, phi में होता है बी ए, थीटा का तो जीरो है इसलिए सिर्फ क्या आएगा बी ए। इसमें एरिया कांस्टेंट है, D B by D T, magnetic field change हो रहा है। अभी एरिया कितना लेंगे, area, area is equals to eight to ज़ा sixteen into ten raise to minus four metre square. देखो मैंने आपको एरिया बोल दिया, D B by D T zero point zero two second है, तो ये भी मैंने आपको बोल दिया। तो इससे आपको क्या मिल जाएगा, एप्सिलॉन। एप्सिलॉन को यहाँ पर रखो तो I is equal to epsilon upon R है, तो इससे आपको क्या मिल जाएगा, आई, ठीक है। फिर आई की वैल्यू यहाँ पर रखो और आर की वैल्यू भी आपको दी गई है कितनी, 1.6, तो इजीली आप ये पावर फाइंड कर सकते हो, ठीक है। ये सारी अगर आप वैल्यू रखते हो तो आपको आंसर मिलेगा power is equal to six point four into ten raise to minus ten watt, ठीक है। अभी एक दूसरा क्वेश्चन भी है इसमें, what is the source of this power. तो वो, वो सोर्स कौन होगा, जो मैग्नेटिक फील्ड चेंज कर रहा है ना, वही सोर्स होगा, ठीक है। मतलब कि उसकी बैटरी यहाँ पे जा रही है, मतलब उसकी बैटरी धीरे धीरे डिसिपेट हो रही है, तो उसकी एनर्जी कहाँ जाएगी, यहाँ कन्वर्ट हो जाएगी। ओके, तो source of this is the source behind changing magnetic field like that. Okay, चलो मैं इसको इरेज करता हूँ, तब तक आप 6.12 पढ़िए। अब 6 एग्जाम्पल बाकी रह गए हैं, ठीक है। आप 6.12 पढ़िए।
चलो आलस मत करो बच्चों, पढ़ो यार। आप देखो मत मैं क्या इरेज कर रहा हूँ, ठीक है, वो तो आप नहीं देखोगे तो अभी इरेज हो ही जाएगा। ओके चलिए 6.12 आपने पढ़ लिया। क्या एग्जाम्पल है देखिए। A square loop of side 12 centimeter with its sides parallel to x and y axis. अच्छा एक स्क्वायर लूप है सबसे पहले तो, having a side length 12 centimeter, sides parallel to x and y axis, is moved with a velocity of 8 centimeter per second in positive x direction. चलो ऐसे जा रहा है, कितने, 8 सेंटीमीटर पर सेकंड। बच्चों मैं यहाँ पर x axis ले रहा हूँ और इसको y axis ले रहा हूँ, और ये साइड कितनी है, 12 centimetre. Okay, in an environment containing the magnetic field in the positive z direction. अच्छा, मैग्नेटिक फील्ड कौन सी डायरेक्शन में है, पॉजिटिव z direction में। चलो ये मैग्नेटिक फील्ड है। It has the gradient of 10 raised to minus 3 Tesla per centimeter along negative x direction. That is, it, that is, it increases by 10 raised to minus 3 Tesla per centimeter as one move in the negative x direction. मतलब कि जैसे जैसे आप जाएंगे, ये मैग्नेटिक फील्ड नॉन यूनिफॉर्म है बच्चों, मैग्नेटिक फील्ड बढ़ता चला जाएगा। एक सेंटीमीटर अगर आप आगे जाओगे, कितना, एक सेंटीमीटर, तो ten raise to minus three tesla बढ़ जाएगा। कहने का मतलब क्या है, सोचो यहाँ पर जीरो टेस्ला है, तो एक सेंटीमीटर आप आगे गए, इस डायरेक्शन में जाना है, हाँ, नेगेटिव डायरेक्शन में, तो यहाँ पर हो जाएगा ten raise to minus three tesla. और एक सेंटीमीटर आगे जाओगे तो हो जाएगा two into ten raise to minus three tesla. और यहाँ पर, यहाँ पर एक सेंटीमीटर अगर आप चाहते हो तो आपका आंसर हो जाएगा minus ten raise to minus three tesla. और एक सेंटीमीटर ऐसे जाओगे तो आपका आंसर हो जाएगा two into ten raise to minus three, sorry minus two into ten raise to minus three, provided यहाँ पर अगर आप जीरो लेते हो। कहने का मतलब आप समझे ना, एक सेंटीमीटर पे इतना कम हो जाता है, ऐसा हमें दिया गया है। अब क्या होगा देखिए, अब आगे क्या है, पूरा एग्जाम्पल तो अब तक हमने पढ़ा नहीं है। As one move in the negative x direction, तो इसका मतलब क्या है, पॉजिटिव में डिक्रीज होगा, नेगेटिव में इंक्रीज होगा। And it is decreasing in time at a rate of ten raise to minus three tesla per second. क्या बात है, टाइम के साथ भी चेंज हो रहा है। मतलब कि t is equals to zero second पर अगर आप सोचो कि जीरो टेस्ला है, ठीक है, तो t is equals to one second पर बदल जाएगा, कितना हो जाएगा, ten raise to minus three tesla. Okay, और t is equal to two second पर क्या हो जाएगा, t is equals to two second पर two into ten raise to minus three tesla. ठीक है, ऐसे ऐसे बढ़ता जाएगा, टाइम के साथ भी चेंज हो रहा है, डिस्टेंस के साथ भी चेंज हो रहा है, ठीक है, दोनों साइड में चेंज है, समझ में आया। और चेंज सेम है, ten raise to minus three tesla. अभी क्या दिया है, determine the direction and the magnitude of induced current in the loop.
If its resistance is 4.5 milli ohm 4.5 milli ohm उसका क्या है? रेजिस्टेंस। तो हमें I find करना है बच्चों, क्या फाइंड करना है? आई। तो I is equals to क्या होगा? एप्सिलॉन अपॉन आर, ठीक है। एप्सिलॉन इज इक्वल्स टू क्या होगा? Delta phi upon delta T, ठीक है, delta phi upon delta T, ठीक है। Take, take delta T is equals to one second, okay. अब दो सेकंड लेना चाहो दो सेकंड ले सकते हो, ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है कि एक सेकंड ही ले। अच्छा, एक सेकंड में क्या क्या होता है अच्छी तरीके से देखना है बच्चों। एक सेकंड में, एक सेकंड में ये लूप इधर चला जाएगा कितने centimetre? Eight centimetre. Loop moves by eight centimetre, okay, in positive X direction. समझ में आया? एक सेकंड में। अभी हम ऐसा कंसिडर करेंगे कि मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट है, okay, consider B equal to constant, magnetic field constant है, okay, with respect to time, okay. तो इसका मतलब क्या है कि मैग्नेटिक फील्ड जो चेंज हुआ वो सिर्फ लेंथ के विथ रिस्पेक्ट टू चेंज हुआ। तो इसका मतलब क्या है कि डेल्टा फाई जो आएगा, डेल्टा फाई वो जो होगा ये डेल्टा बी इंटू ए होगा, मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा है। अच्छा, हमने क्या देखा था, अच्छी तरीके से सुनना बच्चों, कि पर सेंटीमीटर कितना चेंज होता है, ten raise to minus three tesla. तो यहाँ पर कितना आगे चला गया, एट सेंटीमीटर। क्यों? उसकी स्पीड कितनी है, एट सेंटीमीटर पर सेकंड, मतलब एक सेकंड में वो एट सेंटीमीटर आगे चला जाएगा। तो एट सेंटीमीटर आगे गया तो eight into ten raise to minus three tesla, इतना मैग्नेटिक फील्ड में चेंज आया। समझ में आया आपको अच्छे तरीके से? क्यों? आप बोलोगे सर माइनस आएगा, हाँ मैं मैग्नीट्यूड लेना चाहता हूँ, चलो इतना चेंज आया eight into ten raise to minus three tesla. समझ में आया कि नहीं आपको कुछ? ओके, अच्छी बात है। फिर, फिर क्या होगा, इनटू एरिया करो, एरिया क्या है, तो एरिया तो है ए, इतना समझ में आया आपको? ये होगा डेल्टा फाई, इसको मैं वन नाम दे देता हूँ, क्यों? क्योंकि ये किसकी वजह से चेंज आया, ये चेंज आया मूव करने की वजह से। अभी हम दूसरा केस जो देखेंगे उसमें हम ऐसा कंसिडर करेंगे, मैं लिख नहीं रहा हूँ लेकिन आप सोचो, हम उसमें ऐसा कंसिडर करेंगे कि वो लेंथ के साथ नहीं वेरी हो रहा है, सॉरी हाँ मतलब कि वो टाइम के साथ ही वेरी हो रहा है। तो उसमें डेल्टा बी into A. अभी डेल्टा बी एक सेकंड में मैग्नेटिक फील्ड में कितना चेंज आता है वो देखा आपने, ten raise to minus three tesla. तो यहाँ पर मैं ले लूँगा ten raise to minus three into A. समझ में आया? अभी टोटल कितना फ्लक्स में चेंज आया, देयरफॉर डेल्टा फाई टोटल। तो पहले वाले केस में कितना चेंज आया था वो प्लस दूसरे वाले केस में कितना चेंज आया वो, दोनों को आप ऐड कर दो। इतना समझ में आया आपको? ओके, ऐड करने के बाद ये आपका चेंज मिला। अभी E M F is equals to क्या होता है, delta phi upon delta T. ये डेल्टा फाई टोटल ले लेना। तो डेल्टा फाई टोटल मैंने आपको बोला कैसे करना है ये दोनों को, ठीक है। तो फिर ये, ये डेल्टा फाई आपको और delta T equal to one ले लेना, तो आपको क्या मिलेगा एप्सिलॉन, और I is equals to क्या होगा एप्सिलॉन अपॉन are. तो यहाँ पर हमारे पास एप्सिलॉन और आर दोनों की वैल्यू है, तो इजीली हम क्या फाइंड कर सकते हैं बच्चों, आई। समझ में आया कि नहीं? यहाँ पर ऐसा है कि दोनों साइड में वेरिएशन हो रहा है, इसलिए हमें दोनों को लेना पड़ रहा है, ठीक है। ओके, मैं इसको इरेज करता हूँ। तब तक अगर आपको लिखना है तो लिख भी सकते हो, ठीक है, या फिर अगला एग्जाम्पल अगर आपको पढ़ना है तो पढ़ भी सकते हो, ठीक है, आपकी मर्जी। बेटर आप अगर पढ़ो तो वो रहेगा, ठीक है। 6.13 पढ़ना है ना। अब तो जो एग्जाम्पल आएँगे शायद वो छोटे-छोटे ही एग्जाम्पल होंगे। 6.12 बड़ा था, अच्छा था, बहुत अच्छा। दो वेरिएशन थे इसलिए दो वेरिएशन हमने सेपरेट कंसिडर किए, दोनों में फ्लक्स को हमने कंसिडर किया कितना चेंज हो रहा है, तो टोटल फ्लक्स हमारा कितना चेंज हुआ वो हमें मिल गया, फिर वो फ्लक्स चेंज हुआ डिवाइडेड बाय टाइम, ठीक है। एक्चुअली हमने कॉमन सेंस यूज किया है, इतना ज़्यादा नहीं है। Four point sorry six point thirteen. It is desired to measure the magnitude of field between the poles of the powerful loudspeaker magnet. अच्छा, 6.12 का मैं आपको आंसर कहना भूल गया कि 6.12 का आपका आंसर होगा 12.96। किसकी बात कर रहा हूँ मैं? 6.12 की direction and magnitude of induced current, ठीक है। हमें क्या फाइंड करना है? इंड्यूस्ड करंट, तो उसका आंसर होगा 2.88 into ten raise to minus two ampere. कितना? 2.88 into ten raise to minus two ampere induced current. किसका है ये? 6.12 का, जो अभी अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया उसका आंसर है, ठीक है। मैं आंसर क्यों बोल रहा हूँ? ताकि आप उसके साथ मैच कर सको, आपको पता चले कि नहीं आपने सही किया है कि नहीं, इसलिए। ओके, अभी 6.13 करते हैं। It is desired to measure the magnitude of field between the poles of the powerful loudspeaker magnet. Loudspeaker जहाँ होता है ना वहाँ मैग्नेट होता ही है। A small flat search coil of area 2 centimeter square ओके, एक कोयल ली जिसका एरिया कितना है, 2 centimetre square, with a 25 closely wound turns, number of turn are also given 25. Is position normal to the field with the direction, मतलब कि थीटा इज इक्वल्स टू कितना है, 0। आप बोलोगे सर नॉर्मल है, अरे सोचो तो सही, उसका एरिया वेक्टर के साथ एंगल बनता है वो थीटा है, इसलिए। And then quickly snatched out of the field region, उसको बाहर निकाला गया, ठीक है। फिर equivalently one can give quick 90 degree turn to bring its plane parallel to the field direction. हाँ अच्छा, अगर आपको खींचना नहीं है तो उसको 90 डिग्री टर्न दे दो, फिर भी उसका फ्लक्स जीरो हो जाएगा। हमें फ्लक्स जीरो करना है सिर्फ। Okay, the total charge flown in the coil measured by the ballistic galvanometer connected to the coil is 7.5 millicoulomb. कितना चार्ज फ्लो हो गया बच्चों, चार्ज, हाँ 7.5 millicoulomb. The combined resistance of the coil and the galvanometer is 0.5 ohm. Resistance क्या दिया है, 0.5 ohm. Estimate the field strength of the magnet. हमें क्या फाइंड करना है, फील्ड स्ट्रेंथ। बच्चों हमने delta Q is equals to delta phi upon R ऐसा पढ़ा था। ओके, डेल्टा क्यू तो हमें दिया है, ठीक है, और डेल्टा फाई क्या है, तो ये है एन बी ए, ठीक है, और, अ, माइनस जीरो उसको मैं नहीं लिख रहा हूँ, डिवाइडेड बाय are. अभी आपके पास डेल्टा क्यू है क्या, हाँ आपके पास एन है, बी नहीं है, बी तो फाइंड करना है, एरिया है क्या, ठीक है, एरिया में 2 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो उसको two into ten raise to minus four ऐसा लिखना, ठीक है। तो ये सब वैल्यू प्लेस करोगे तो आपको मैग्नेटिक फील्ड इजीली मिल जाएगा, ठीक है। समझ में आया कि नहीं? जो आंसर जिसका होगा 0.75 टेस्ला, कितना होगा बी, 0.75 टेस्ला, ठीक है, इजीली मिल जाएगा इससे। 6.14 बड़ा है थोड़ा एग्जांपल। फिगर 6.20 देख रहे हो अच्छे तरीके से, उसको देखो क्या दिया है। देखिए एक नॉर्थ पोल साउथ पोल है, ऊपर नीचे वो ऐसा दिया है। Okay, a metal rod PQ resting on the smooth rails AB and position between poles of permanent magnet. The rails of the rod and the magnetic field are in are in three mutual perpendicular direction. कौन कौन? मैग्नेटिक फील्ड देखिए ऊपर से नीचे की ओर आ रहा है, फिर रेल्स है वो ऐसे जा रही है, देखिए पी क्यू, समझ में आ रहा है। और तीसरा क्या है, the rails, the rod and permanent, the rails, the rod रेल्स देखिए, ये ए और बी, ये रेल्स है, फिर रोड, हाँ, और मैग्नेटिक फील्ड, तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में। A galvanometer G connects the rails through a switch K. अच्छा, दी गई है, हाँ। The length of the rod is 15 centimetre. चलो लेंथ दी गई है, बी मैग्नेटिक फील्ड दिया गया है, रेजिस्टेंस आर दिया है, ठीक है। मैं इनकी लिस्ट कर देता हूँ। लेंथ कितनी है, 15 सेंटीमीटर, फिर बी कितना है, 0.5 टेस्ला, फिर रेजिस्टेंस कितना दिया है, 9 मिली ओम, ठीक है। कन्वर्ट करना आपकी जिम्मेदारी है। ए सपोज कि K is open and rod is moved with a speed of 12 centimetre per second. क्या बात है, कितनी स्पीड, 12 सेंटीमीटर पर सेकंड, मतलब कि 0.12 metre per second in the direction shown, दिख रहा है आपको, हाँ। Give the polarity and magnitude of induced EMF. Okay, magnitude की सबसे पहले अगर बात करें तो मैग्नीट्यूड बी एल वी में से आ जाएगा। आपका बी है, आपके पास एल है, वी है, ओके। अच्छा सोचो अगर हम ऊपर से देख रहे हैं तो ये है पी, ये है क्यू, ठीक है, और मैग्नेटिक फील्ड कहाँ है, नीचे की ओर, ठीक है, और ये किधर जा रहा है, ऐसे, ठीक है। तो F is equals to Q V bar cross B bar. अभी वेलोसिटी इस डायरेक्शन में है, मतलब कि I cap cross magnetic field अंदर है, मतलब कि माइनस के कैप, ये आई कैप है, I cap, I cap cross minus K cap क्या होता है, I cap cross K cap minus J cap होता है। तो इसका मतलब ये आंसर आया जे कैप। तो इसका मतलब क्या है कि पॉजिटिव चार्ज को ऊपर की ओर ऐसे फोर्स लगेगा, तो यहाँ पर पॉजिटिव हो जाएँगे और यहाँ पर नेगेटिव हो जाएँगे, ठीक है, समझ में आया, मतलब कि पी पॉजिटिव और क्यू नेगेटिव ऐसा। और मैग्नीट्यूड कितना, epsilon equal to B L V. बच्चों ये वैल्यू आपको पुट करनी है, ठीक है, और आप फाइंड करोगे आंसर, जिसका आंसर होगा 9 milli volt. Is there an excess charge built up at the ends of the rod when की के इज ओपन? हाँ सही बात है, देखिए ये प्लस प्लस है ना, यहाँ पर माइनस माइनस है, तो इसका मतलब क्या है, यस। What if की के इज क्लोज? अच्छा, जब कि के को क्लोज कर दोगे तब क्या होगा, यहाँ पर करंट फ्लो होगा, लेकिन यहाँ पर जो चार्ज बना हुआ है ना वो तो वैसा ही रहेगा। क्यों? क्योंकि जितना चार्ज यहाँ से जाएगा उतना चार्ज वापस यहाँ से आ जाएगा ना। देखो यहाँ से जितना गया उतना वापस यहाँ से आ गया, इसीलिए ठीक है, बैटरी की तरह बिहेव करेगा ये rod. With K is open and rod moving uniformly, there is a no net force on the electron in the rod PQ, even though They do experience magnetic force due to motion of the rod, explain. अच्छा, किस तरह? तो बच्चों बहुत सिंपल है, वो जब ऐसे जाएँगे उस टाइम पर उसको बी एल वी लगेगा कि नहीं सबसे पहले तो, ठीक है, और दूसरा ई एम एफ लगेगा जो अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, समझ में आया कि नहीं? बी एल वी तो वो भी कितना होगा एग्जैक्टली बी एल वी, तो दोनों कैंसिल हो जाएँगे, इसीलिए नेट फोर्स कितना होगा जीरो। ठीक है, अंदर इलेक्ट्रिकल फोर्स, ये बैटरी जैसा सोचो ना, केमिकल, केमिकल में जो फोर्स लगता है वो अपोजिट में लगता है, और ये बी एल वी, ठीक है, वो दोनों एक दूसरे को अपोजिट होंगे, तो इसका मतलब क्या है कि दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। इसी तरह यहाँ पर F is equal to Q E B और ये बी एल वी, उसकी वजह से जो फोर्स लगा वो, वो दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। आप बोलोगे sir B L V force थोड़े ही है। अच्छा चलो फोर्स की बात करें तो फोर्स को कितना लगेगा, B square L square V upon R, इतना फोर्स लगेगा। ये फोर्स वो क्यू ई बी को क्या कर देगा, कैंसिल आउट कर देगा। ठीक है, ओके, अब समझ में आ गया। ठीक, what is the retarding force on the rod when key K is close? Simple, देखिए ये वाला की के इज क्लोज तो इतना रहेगा B square L square V upon R. अभी बी आपको पास दिया है क्या, मैग्नेटिक फील्ड दिया है, हाँ दिया है शायद, एल भी दिया है, वी दिया है, आर सब कुछ दिया हुआ है, तो मौज करो ना बच्चों, क्यों मौज नहीं करते। ठीक है, तो आप इजीली फाइंड कर सकते हो। वो हो जाएगा शायद आपका seventy five in seventy five into ten raise to minus three newton. कितना, seventy five into ten raise to minus three newton. ये हमने ऑलरेडी डिराइव कर चुके हैं बच्चों, ठीक है, ये डी का आंसर था। फिर E, how much power is required by external agent to keep the rod moving in the same speed 12 centimeter per second when key K is close. तो पावर होता है B square L square V upon R, ये भी हम डिराइव कर चुके हैं, इतना पावर चाहिएगा। How much power required when key K is open then zero. क्यों ये पावर क्यों चाहिए था? क्योंकि करंट फ्लो हो रहा था इसलिए पीछे की ओर फोर्स लग रहा था। यहाँ पर करंट फ्लो नहीं होगा, क्यों? क्योंकि की के ओपन है इसलिए तो कोई पावर नहीं चाहिएगा। How much power is dissipated as a heat in the loop circuit and what is the source of the power? यहाँ पर इतना ही होगा, ठीक है, अथवा तो आप P is equal to I square R कर सकते हो। समझ में आया कि नहीं अच्छी तरीके से आपको? तो हाँ, आई स्क्वायर आर करोगे तो आपको आंसर क्या मिलेगा, वही आंसर मिलेगा, ठीक है। और ये एक्सटर्नल एजेंट प्रोवाइड करता है जो इसको मूव कर रहा है रोड को, ठीक है। फिर जी, What is the induced EMF between the moving rod if magnetic field is parallel to the rails instead of being perpendicular? क्या बात कर दी बच्चों, ये नॉर्थ साउथ ऐसे है, अगर नॉर्थ साउथ ऐसे होते तो मतलब क्या होता, parallel to the rail, sorry ऐसे ऐसे, तो इसका मतलब थीटा जीरो हो जाता और ईएमएफ होता जीरो वोल्ट, ठीक है, क्योंकि फ्लक्स चेंज ही नहीं होता है, यानी कि फ्लक्स जीरो ही रहेगा, तो चेंज तो होने की संभावना ही नहीं है, तो इसका मतलब zero. 6.15 An air core solenoid with a length 30 centimeter. चलिए लेंथ कितनी दी गई है, 30 सेंटीमीटर, ठीक है। And area of cross section 25 centimetre square. Area of cross section कितना है, 25 centimetre square. And number of turns 500, क्या है नंबर ऑफ टर्न्स है 500। Okay, carries a current of 2.5 ampere, सब कुछ दिया है, फाइंड क्या करना है। How much is the average, sorry the current is suddenly switched off in a brief time of ten raised to minus three second. ये जब बोलो तब ये काम ही ऐसा करते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड जीरो हो जाए, ठीक है, तो मतलब कि हमें एक ही मैग्नेटिक फ्लक्स फाइंड करना होगा। How much is the average back EMF induced across the ends of the open switch in the circuit? Okay, epsilon is equals to बच्चों delta phi upon delta T. Delta phi क्या होता है, एन बी ए, ठीक है, cos theta cos zero upon delta T. अभी बी इज इक्वल्स टू, तो B is equals to mu zero N I है ना, मुनि आपके पास है। अच्छा, स्मॉल एन कहाँ से लाओगे, तो एन अपॉन एल। तो देखो मैंने सारे फॉर्मूला रख दिए, म्यू जीरो की value four pi into ten raise to minus seven रखो, ठीक है। तो म्यू जीरो की वैल्यू आपके पास है, आपके पास एन है, आपके पास एल आई भी है, तो बी मिल गया, आपके पास नंबर ऑफ टर्न्स भी है और एरिया भी है एंड डेल्टा टी भी है, तो इजीली आप ये सम सॉल्व कर सकते हो। बच्चों ये सब क्या है कि फॉर्मूला बेस्ड सब सम है, इसीलिए आपको इतना टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। आपका आंसर होगा 6.5 वोल्ट। कितना आंसर होगा, 6.5 वोल्ट, ठीक है, ओके। अब देखते हैं नेक्स्ट 6.16। उससे पहले मैं इसको इरेज कर देता हूँ। पॉज करके अगर आप लिखना चाहते हो तो लिख भी सकते थे, लेकिन अब क्या है, अब तो मैंने इरेज कर दिया। लेकिन ये ऑनलाइन पढ़ने का एक एडवांटेज क्या है कि आप टाइम को रिवर्स कर सकते हो। रियल लाइफ में क्या होता है, जो पढ़ाया वो याद नहीं तो आपको लिखना पड़ेगा। यहाँ पर अगर आपने लिखा नहीं, आपने क्या कर दिया, सिर्फ वीडियो को फिर से चला दिया, तो जो भी मैंने बोला वो फिर से आपको सुनाई देगा, ठीक है। ये इसका एक एडवांटेज है। हालांकि मुझे थोड़ा सा आपके साथ डिस्कस करने को नहीं मिल रहा, ठीक है, वो उसका डिसएडवांटेज है। कोई बात नहीं, चलो सबके एडवांटेज डिसएडवांटेज तो होते ही है। <sighs> चलिए 6.16, Obtain an expression for mutual inductance between the long straight wire and a square loop of side A as shown in the figure. Okay, सबसे पहले तो हमें क्या करना होगा बच्चों, हमें फ्लक्स फाइंड करना होगा। यहाँ से डिस्टेंस ले लेते हैं आर, ठीक, और एक स्ट्रिप कंसिडर करते हैं। उस स्ट्रिप की विड्थ क्या होगी, डी आर, ठीक है। तो small flux link with the strip, मैं सब लिख नहीं रहा हूँ आपको, सिर्फ ऐसा बोल रहा हूँ। B into D A, B mu zero I upon two pi R, याद है कि नहीं? डी ए कितना होगा, ए इंटू डी आर। ये हो गया स्मॉल फ्लक्स। तो टोटल फ्लक्स अगर फाइंड करना है तो इंटीग्रेशन करना होगा, जिसमें mu zero I A upon two pi constant है, integration one upon R D R. R की वैल्यू एक्स से शुरू होगी और एक्स प्लस ए पर कंप्लीट होगी। क्यों? देखिए मिनिमम वैल्यू are की यही होगी और मैक्सिमम वैल्यू यही होगी, ठीक है। So mu zero I A upon two pi, अभी one upon R D R का इंटीग्रेशन होता है लॉग नेचुरल आर. क्या होता है? Log natural R. So mu zero I A upon two pi, और इसकी वैल्यू एक्स से एक्स प्लस ए रखेंगे तो हमें आंसर मिलेगा log natural x plus A minus log natural x. तो उनको मैंने डिवाइड कर दिया, लॉग का रूल तो आपको पता है ना। तो ये हो गया phi mu zero I A upon two pi log natural one plus A upon x, ऐसा भी आप बोल सकते हो। अभी हमें म्यूचुअल इंडक्टेंस फाइंड करना है बच्चों, तो phi upon I is equals to M. क्यों? क्योंकि फ्लक्स दूसरे का, करंट पहले का, phi two upon I one, ठीक है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि phi one upon I two करे या phi one, phi two upon I one, mutual inductance दोनों का सेम रहेगा। सो, यहाँ पर ये फाइव टू अगर लिख देता हूँ, इसको I one लिखता हूँ, या सिर्फ फाइव अपॉन आई पी चलेगा। So what will be your answer? Mu zero A upon two pi log natural one plus A upon x. समझ में आया अच्छे तरीके से आपको? आपने देखा होगा mutual inductance does not depend on the current, ठीक है। बहुत बड़ा रिजल्ट है बच्चों ये, इसको अच्छी तरीके से करो। हाँ <laughs> ओके, क्या लिखा है दूसरा देखिए, obtain the expression for mutual inductance between the long wire and a square loop. अच्छा वो तो हमने कर लिया। Now assume that the straight wire carries a current of 50 ampere, blah blah blah, देखो सब वैल्यू दी गई है हमें, I is equals to 50 ampere. लिखना शुरू कर दो। The loop is moved to the right with a constant velocity v. V is equals to 10 meter per second, मतलब कि dx by dt कितना होगा, 10 meter per second.
<sighs> Calculate the induced EMF in the loop at the instant when x is equal to 0.2 meter. अच्छा, x equal to 0.2 meter होगा तब induced EMF कितना होगा? Take A is equal to 0.1 meter and assume that the loop has a large resistance. Loop के पास कितना रेजिस्टेंस है? Large resistance. Okay, कोई बात नहीं, चलिए तो अब कैसे करें बच्चों? ये लूप दूर जाएगा तो ये साफ है कि इसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर था वो कम कम होता चला जाएगा, तो ईएमएफ प्रोड्यूस होगा। क्यों? क्योंकि फ्लक्स चेंज होगा। तो ईएमएफ कितना प्रोड्यूस होगा बच्चों? D phi by D T. तो साफ है हमें जो ये फाई टू है ना ऊपर वाला, उसका हमें डेरिवेटिव करना पड़ेगा। किसके साथ? टी के साथ। इसमें mu zero I A upon two pi, ये सब क्या है? कांस्टेंट। तो किसका डेरिवेटिव? सिर्फ one plus A upon X का। तो कैसे करेंगे? Mu zero I A upon two pi into one upon one plus A upon X, log का तो ऐसा ही होता है, मल्टीप्लाई बाय अभी ए अपॉन एक्स का क्या होगा? ए, ठीक है, ए तो कांस्टेंट है, एक्स का क्या होगा? एक्स का होगा minus one upon X square into D X by D T. देखो बहुत ज़्यादा स्टेप करने पड़े हमें। ए वन का जीरो, फिर ए ऐसे ही वन अपॉन एक्स का क्या होगा? Minus one upon X square, ये आपको पता है, ठीक है। फिर एक्स और टी, हम यहाँ पर टी के साथ डेरिवेटिव ले रहे हैं तो D x by D T हमें और ऐड करना पड़ेगा, इसीलिए, ठीक है, समझ में आया। So what is the main situation? So here minus I am replacing, और अगर आप नहीं करते हो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। ये ए ए तो क्या होगा? ए स्क्वायर डिवाइडेड बाय यहाँ पर टू पाई, ठीक है, ये है एक्स स्क्वायर, फिर one plus A upon X, और यहाँ पर ये D x by D T को हम बोलेंगे वेलोसिटी, यहाँ बोलेंगे बच्चों वेलोसिटी। अभी देखिए यहाँ पर सारी चीज़ आपके पास है, so easily you can find out E M F. सारी चीज़ें आपको दी गई है, करंट दिया गया है, ए दिया गया है, एक्स और वी। देखिए करंट ए और ए की वैल्यू यहाँ पर है, ठीक है। तो अगर आप ये सारी वैल्यू रिप्लेस करते हो, ठीक है, तो आपको आंसर मिलेगा epsilon equals to 1.7 into ten raise to minus five volt, ठीक है, ओके। तो चलिए जल्दी कीजिए, मैं इसको इरेज करता हूँ, ठीक है, और ताकि हम जो ये हमारा लास्ट सम है उसको आगे बढ़ा सकें। लास्ट सम है उसको पढ़िए अच्छी तरीके से। मैं अभी इसको इरेज कर रहा हूँ।
ठीक है, क्या दिया है अच्छी तरीके से पढ़िए, पढ़ने से ही आएगा। ठीक है, थोड़ा सा क्या है, ऐसा लग रहा है कि टाइम ज़्यादा जा रहा है, लेकिन बच्चों ये लास्ट सम ही है, इसके बाद कंप्लीट। ठीक है, इसके बाद भी एक्स्ट्रा कुछ नहीं करवाऊंगा, तो थोड़ा सा सब्र रख के प्लीज़ उसको पढ़िए, लास्ट ही है। ठीक है, मैं तो ऐसा चाहता हूँ कि आप अपनी तरीके से पहले ट्राई कीजिए। ठीक है, अगर हो गया तो इसका मतलब आप मास्टर हो। ठीक है, बहुत बढ़िया सम है वो, आपको करना चाहिए। <sighs> ओके, चलो इरेज हो गया, चलते हैं सम की ओर। A line charge lambda per unit length is lodged uniformly onto the rim of a wheel of mass m. ये व्हील है, ठीक है, ये व्हील, ठीक है, जिसका मास क्या है m, जिसकी रेडियस क्या है r। ठीक है, The wheel has a light non-conducting spokes. ये स्पोक्स है जिसकी कोई वेट हम कंसीडर नहीं करेंगे, उसका मास कंसीडर नहीं करेंगे। And free to rotate without a friction about axis. ये जो एक्सिस है बाहर निकल के आ रही है, यहाँ पर मैं ड्रॉ करूंगा, बाहर निकल के आ रही है। ठीक है, A uniform magnetic field extends over the circular region within the rim given by B equal to minus B zero k cap, मतलब मैग्नेटिक फील्ड अंदर जा रहा है। ठीक है, यहाँ पर इतने रीजन में कहाँ जा रहा है, अंदर, और कितनी रेडियस है, अप टू ए। ठीक है, मतलब कि इस सर्कल में कितना फ्लक्स लिंक होगा, तो फ्लक्स इज इक्वल्स टू क्या होगा, देखो यहाँ से शुरू करता हूँ, flux is equals to B A होता है। अभी बी हमें कितना दिया है, B zero into area, area कितना होगा, तो ये सर्कुलर रीजन जो है उतना ही एरिया, पाई ए स्क्वायर। ये क्या होगा, flux link with the flux linked with wheel, with wheel. ठीक है, व्हील का मास क्या है एम, उसकी रेडियस क्या है आर। अच्छा, उस पे चार्ज भी है बच्चों, व्हील पे कितना चार्ज है, तो देखिए lambda, lambda is equals to total charge Q upon total length two pi R. तो कितना चार्ज हमें मिला यहाँ से, Q is equals to lambda into two pi R. समझे कि नहीं कुछ, लीनियर चार्ज डेंसिटी। हाँ, What is the angular velocity of the wheel after the field suddenly switched off? अच्छा, मैग्नेटिक फील्ड को स्विच ऑफ कर दिया, मैग्नेटिक फील्ड को स्विच ऑफ कर दिया तो इसका मतलब डेल्टा फाई क्या होगा, पहले जितना फ्लक्स था माइनस जीरो, मतलब कि कितना B zero pi A square, इतना फ्लक्स का चेंज आया। ठीक है, समझ में आया कि नहीं। और E M F is equals to क्या होगा, delta phi upon delta T. सोचो कि डेल्टा टी टाइम लगा स्विच ऑफ होने में, तो हमें क्या आंसर मिलेगा, B zero pi A square upon delta T. बच्चों सेकंड चैप्टर याद करो, ई एम एफ का एक और फॉर्मूला भी था, इंटीग्रेशन ई डी आर, ठीक है, नेगेटिव इंटीग्रेशन। यहाँ पर भी अगर हम नेगेटिव लगाए तो लेंज लॉ के तहत, तो यहाँ पर माइनस ई डी आर, तो पूरी लेंथ कितनी है, टू पाई आर, कितनी लेंथ है, टू पाई आर. ठीक है, जब भी आपको इलेक्ट्रिक फील्ड का आए ना कंसेप्ट, आपको ऐसा लगेगा क्या कि हाँ ऐसा रिलेट करना है तो ऐसा ही करना है बच्चों, तो इसका मतलब क्या है कि minus E into two pi R is equals to minus B zero pi A square upon delta T. तो कुछ कट हुआ, अच्छा पाई कट हुआ, तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितना आया, तो माइनस माइनस भी कट हुआ, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ B zero A square upon two R delta T. ये क्या आया बच्चों, ये आया हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड। क्या आया, इलेक्ट्रिक फील्ड। अब इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से फोर्स लगेगा, तो force is equals to Q E. Q कितना था, lambda into two pi R था, into electric field. Electric field कितना है, B zero A square upon two R delta T. कुछ कट हुआ क्या, देखिए आर आर कट हुआ, फिर क्या कट हुआ, टू टू कट हुआ, तो ये फोर्स कितना आएगा, lambda pi B zero A square upon delta T. ठीक है, this force will rotate, this force will rotate wheel. Practical में देखोगे तो अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब टॉर्क जनरेट हुआ, therefore tau is equals to, एक तो क्या है पता हमें, tau is equals to I alpha, और दूसरा क्या पता है, फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। ठीक है, दोनों का हमें यूज करना होगा। अभी आई क्या है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया, व्हील की मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगी, एम आर स्क्वायर। अल्फा क्या है, एंगुलर एक्सेलरेशन, सो पहले omega minus zero upon delta T. समझ में आया आपको कुछ, delta omega upon delta T याद करो। और यहाँ पर फोर्स कितना है, lambda zero, lambda pi B zero S square upon delta T. और perpendicular distance with respect to centre लेना है तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना होगा, आर। ठीक है, यहाँ पर आप अगर देखो तो कुछ कट हो रहा है क्या, डेल्टा टी कट हो रहा है, ठीक है, फिर एक आर कट हो रहा है। सो वी वांट ओमेगा, तो क्या आंसर आएगा, lambda pi B zero S square, lambda pi B zero S square divided by M R, okay, into minus K cap. क्यों, मैग्नेटिक फील्ड डाउनवर्ड डायरेक्शन में था, देख लेना अच्छी तरीके से। So this is the angular velocity. यहाँ पर हमें क्या पता चला कि भैया मैग्नेटिक फील्ड चेंज होता है तो इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होता है। ठीक है, ओके, कोई बात नहीं। तो आज के लिए इतना ही, and in the next session we are going to start new chapter. Okay, thank you and नमस्कार।